धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज।
धाकड़ खबर के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान। कोर्ट संबंधित खबरों का ताज़ा बुलेटिन लेकर एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हो गया हूं। आज के बुलेटिन में 10 अहम खबरें जिनसे आपको रूबरू कराने जा रहा हूं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले छोटी सी एक अपील है, अगर आप लोगों को लगता है कि स्वतंत्र पत्रकारिता के क्षेत्र में धाकड़ खबर अगर अपनी ज़रा सी भी भूमिका निभा रहा है तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके या इसके अलावा फ़ोन पे या Paytm नंबर जो आपके डिस्प्ले पे आता है उसके ज़रिए हमारी आर्थिक मदद कर सकते हैं, ताकि दुकान चलती रहे। आप लोगों को एंटरटेन तो करते ही हैं, आजकल खबरें एंटरटेनमेंट के लिए ही तो देखी और सुनी जाती हैं, जानकारी के लिए खबरें अब देखना और सुनना कौन चाहता है। छोड़ते हैं इधर उधर की बात, शुरुआत करते हैं बुलेटिन की, चलते हैं पहली खबर की तरफ। पहली खबर सुप्रीम कोर्ट से हमारे पास आ रही है, काफ़ी महत्वपूर्ण खबर है, आपको इसे नोट करके रखना चाहिए। हालांकि मज़ा तब आएगा जब ये एक तरीके से कानून बन जाए और रूल लागू हो जाए। मतदाता यानी कि जो वोटर होता है उसको अधिकार दिया जाना चाहिए राइट टू रिजेक्ट का, यानी कि वो जिसे चाहे उसे रिजेक्ट भी कर सकता है। अस्वीकार करने का अधिकार अगर हिंदी में कहें तो उसको ये अधिकार दिया जाना चाहिए। ये मांग करते हुए सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन दाखिल की गई है। पिटीशन दाखिल करने वाले सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट हैं, बीजेपी के नेता हैं, अश्विनी कुमार उपाध्याय उनका नाम है। इस पिटीशन पर सुप्रीम कोर्ट सुनवाई करने को तैयार हो गया। उसने केंद्र सरकार को और चुनाव आयोग को नोटिस भेज दिया है और इस बाबत उनसे जवाब तलब कर लिया है। दो मामले इस पिटीशन में उठाए गए हैं। कहा गया है कि अगर लोग किसी भी कैंडिडेट को पसंद नहीं कर रहे हैं और वो नोटा का ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं तो उस चुनाव को रिजेक्ट माना जाए और उस सीट पर दोबारा से चुनाव कराया जाए। अब इसमें एक चीज़ समझना दिलचस्प होगा कि कितना परसेंट नोटा इस्तेमाल किया जाए जिसके आधार पे राइट टू रिजेक्ट का अधिकार मतदाताओं को मिल जाएगा, ये देखना दिलचस्प होगा। चलते हैं अगली खबर की ओर। ये खबर हमारे पास इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच से आ रही है। आप समझ गए होंगे यूपी का मामला है। यूपी सरकार पंचायत चुनाव कराने को तैयार नहीं थी, पहले भी मामला हाईकोर्ट पहुंच गया था। हाईकोर्ट ने कहा तीस अप्रैल तक चुनाव संपन्न कराइए, लेकिन यूपी सरकार ने चुनाव को शायद पीछे करने के लिए एक फार्मूला निकाल लिया कि आरक्षण लागू करना शुरू कर दिया सीटों पर उल्टे सीधे तरीके से, जिसको लेकर इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच में चुनौती दी गई तो उसने आरक्षण लागू करने पर रोक लगा दी और चुनाव आयोग से जवाब तलब कर लिया और अब आज इस मामले में आदेश सुनाया। कहा है कि 25 मई तक चुनाव संपन्न कराने होंगे, तो 25 दिन तो बढ़ गए। ये टैक्टिस अच्छी है सरकार की, क्योंकि वो आसानी से अब अपना चार साल पूरा होने का जश्न 19 मार्च 2021 को मना सकेगी। खैर इधर उधर की बात छोड़ते हैं, सीधे मुद्दे की बात करते हैं। मुद्दे की बात यह है कि पंचायत चुनाव में 2015 के आधार पर ही आरक्षण फार्मूला यानी कि बेस ईयर जो माना जाएगा वो 2015 को माना जाएगा। यह आदेश इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने सुनाया है। जस्टिस ने अपना आदेश सुनाते हुए कहा कि 2015 के को बेस ईयर मानते हुए 2021 के विधान पंचायत चुनाव में जो है आरक्षण का फार्मूला लागू किया जाएगा। अजय कुमार नाम के एक शख्स थे, उन्होंने पिटीशन दाखिल की। उन्होंने कहा ये लोग यानी कि वर्तमान सरकार जो है वो उन्नीस सौ पचानवे को बेस ईयर मान के आरक्षण का फार्मूला लागू करना चाहती है, जो कि गलत है। इसको कोर्ट ने माना और कहा कि ठीक है 2015 का बेस ईयर माना जाएगा और वही फार्मूला लागू किया जाएगा। अब इन्होंने कहा है कि 27 मार्च तक आरक्षण वारक्षण जितना तमाम लफड़ा झगड़ा है वो सब कंप्लीट कर लो और 25 मई तक चुनाव कंप्लीट हो जाना चाहिए। तो सरकार को तो इसमें फ़ायदा हुआ, टोटा तो किसी तरीके से उसको है नहीं। वो चाह रही थी चुनाव को धीरे धीरे पीछे लटकाना और उसमें वो काफ़ी कामयाब होती हुई दिख रही है। लेकिन अब लगता है कि चुनाव हो ही जाएगा। अगली खबर का रुख कर लेते हैं। तीसरी खबर भी हमारे पास उत्तर प्रदेश से आ रही है। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने बीजेपी के सांसद कौशल किशोर के बेटे आयुष किशोर को बड़ी राहत दे दी है। कोर्ट ने उसकी गिरफ्तारी पर फौरी तौर पर जो होने वाली गिरफ्तारी उस पर रोक लगा दी है। कहा है कि गिरफ्तार करने से पहले इसको नोटिस देना होगा। नोटिस मिलने के बाद तो उसके पास अधिकार है, वो कोर्ट चला जाए, अग्रिम जमानत ले ले, जिसे हम लोग एंटीसिपेटरी बोलते हैं, वो सुविधा उसको दी जा सकती है। जस्टिस ए आर मसूदी हैं और जस्टिस उनके साथ हैं आलोक माथुर। उनकी बेंच ने जो है ये आयुष किशोर को इस मामले में बड़ी राहत दी है। बता दें तीन मार्च का दिन था जब मड़ियाओं थाना क्षेत्र के एक इलाके में आयुष किशोर को गोली मार दी गई। इसके बाद इसको ट्रामा सेंटर में भर्ती कराया गया। खबर यह आई कि चार पांच लोग गोली मारकर इसको फरार हो गए। इसके बाद पुलिस ने इसके साले आदर्श को गिरफ्तार कर लिया। आदर्श के पास से हथियार भी बरामद कर लिया, जो कि आयुष किशोर का हथियार है, लाइसेंसी हथियार है। आदर्श ने बताया कि आयुष किशोर ने खुद पे जानबूझ के गोली चलवाई अपने साले आदर्श से, ताकि वो तीन चार लोगों को फंसा सके। इसके बाद से फरार चल रहा था, साला जेल भेजा जा चुका था, पुलिस इसकी गिरफ्तारी में लगी हुई थी। अब कोर्ट ये पहुंच गया तो कोर्ट ने इसकी गिरफ्तारी पर रोक लगा दी है, क्योंकि इसके वकील का कहना था कि जो भी धाराएं लगाई गई हैं उसमें सात साल तक की सज़ा है, तो सात साल तक की सज़ा में प्रावधान है, ये भाई गिरफ्तार कर नहीं सकते, तो अदालत ने आदेश जारी कर दिया है। इस कहानी में और भी कई सारे पात्र जुड़ चुके हैं, जैसे हनी ट्रैप एक पात्र जुड़ चुका है कि हनी ट्रैप का शिकार हुआ आयुष किशोर। इसके अलावा लड़की अपने हाथों की नस काट के जो इसकी पत्नी है वो भी जो है अस्पताल में भर्ती हो चुकी है, उसको सिक्योरिटी अलग से दी जा चुकी है। ये पुलिस के सामने पेश हो रहा है अदालत से राहत मिलने के बाद। भाई अब गिरफ्तार तो हो नहीं सकते तो थाने जा रहा है। तो बहुत सारे पहलू हैं, उन पर एक अलग से खबर आपके सामने रखेंगे, लेकिन Court Bulletin है तो कोर्ट का मसला ही यहाँ पे बताया। अगली खबर का रुख कर लेते हैं। शिक्षा मित्र को बहाल नहीं करने पर कानपुर के पूर्व डीएम और वर्तमान डीएम को हाईकोर्ट ने तलब कर लिया है। इलाहाबाद हाईकोर्ट के जस्टिस वी के बिड़ला ने कानपुर के वर्तमान डीएम यानी कि जिलाधिकारी और पूर्व डीएम यानी कि पूर्व जिलाधिकारी को अपने सामने कोर्ट में हाजिर होने का आदेश सुनाया। 25 मार्च को इन दोनों को जो है हाजिर होना पड़ेगा। अब बड़ा सवाल ये है कि भाई पहले वाले को क्यों बुला रहे और अब वाले को क्यों बुला रहे, तो कहानी समझ लो। एक महिला है जिनका नाम है अर्चना मिश्रा और इस कहानी में ये भी समझिएगा कि इंसाफ पाना कितना मुश्किल है इन आ, कानूनी लफड़ों के बीच चलते हुए आदमी को। ये शिक्षा मित्र थी, इनको बिना आ, शिक्षा समिति की मीटिंग के कोई प्रस्ताव वहाँ से लिए इनको शिक्षा मित्र के पद से हटा दिया गया। इन्होंने इस फैसले को हाईकोर्ट में चुनौती दी। हाईकोर्ट ने आदेश जारी कर दिया, भाई इनको बहाल कर दो भाई, शिक्षा समिति से जब कोई प्रस्ताव ही पास नहीं हुआ इनको हटाने का तो इनको बहाल करो। लेकिन डीएम ने इनको बहाल नहीं किया। ये फिर कोर्ट पहुंच गए। इन्होंने कहा साहब आपका आदेश है उसका पालन नहीं किया जा रहा, कोर्ट की अवमानना हो रही है। इन्होंने कहा अच्छा ठीक है। फिर इन्होंने एक आदेश जारी कर दिया कि दो महीने के अंदर इनको बहाल कर दिया जाए, लेकिन डीएम कह रहा हम तो नहीं करते, फिर भी नहीं करा। अब ये तीसरी बार फिर कोर्ट पहुंच गई है कि साहब आपने तो अवमानना वाले मामले में दो महीने का आदेश दे दिया था, फिर मुझे बहाल नहीं किया गया। अब कोर्ट ने कहा कि अच्छा ठीक है, अब हम देखते हैं कि डीएम को बुलाते हैं। तो जवाब आया कि साहब पहले वाला डीएम तो चला गया, कह रहा कोई चला गया हो या नया और आके वो कह कि मैं तो जानता नहीं, दोनों आ जाओ। तो दोनों को बुलाया है, देखना दिलचस्प होगा 25 मार्च को होगा क्या। लेकिन इस कहानी में समझिए कि एक बार हाईकोर्ट जाए आदमी, लाखों रुपए खर्च होते हैं, वकील वही थोड़ी खड़े हो जाते हैं, हाईकोर्ट के नाम पे लाखों रुपए लेते हैं। दूसरी बार जाए फिर लाखों खर्च करेगा, तीसरी बार जाए फिर लाखों खर्च करेगा, लेकिन मिला क्या? इंसाफ पाना कितना मुश्किल है ये भी जानिए। अगली खबर का रुख कर लेते हैं। अब सीधे ज्ञानवापी मस्जिद को तोड़ने के लिए दाखिल की गई है याचिका, यानी कि अर्जी, यानी कि पिटीशन। जी हाँ, ये बड़ी खबर हम आपके सामने the wire की रिपोर्ट के मुताबिक रख रहे हैं। अभी तक कोर्ट में जो केस दाखिल किया जा रहा था, काशी यानी कि विश्व विश्वनाथ मंदिर के बगल में जो ज्ञानवापी मस्जिद है उसको लेकर उसके ज़मीन पर दावा किया जा रहा था और उसकी सुनवाई की बात कही जा रही थी। कहा जा रहा था इसको इसको खोला जाए, इसको सुना जाए और ये जो है जगह जो है हिंदू पक्षकारों को दिलाया जाए, मंदिर पक्षकारों को दिलाया। लेकिन अब सीधे कुछ लोग सामने आए जो दस हैं, वो कह रहे हैं जी हम भगवान के साथी हैं। उन्होंने अपने आप को भगवान का साथी बताया है, दोस्त बताया है और उन्होंने एक अर्जी दाखिल की। उन्होंने कहा साहब ऐसा है, इस मस्जिद को तोड़वाओ और यहाँ पे जो है मंदिर का निर्माण कराओ, हम मंदिर का जीर्णोद्धार यहाँ पे करेंगे। अब देखते हैं, इस पर नोटिस तो कोर्ट ने जारी कर दिया सभी पार्टियों को, इस पर कोर्ट करता क्या है। काफ़ी महत्वपूर्ण हो रहा है ये मामला। जब से अयोध्या का फैसला आया तब से काशी हो या मथुरा हो, इस पूरे मामले को जो है हिंदुत्ववादी ताकतों द्वारा लगातार हवा दी जा रही है और नए नए परपंच रचकर अदालतों में इस मामले को ले जाया जा रहा है। जबकि कहा यह जा रहा था कि बाबरी मस्जिद का मामला निपट जाने के बाद अब देश में आगे ऐसी कोई चीज़ें नहीं होंगी और लोगों के अंदर जो है जो बवाल चल रहा था वो ख़त्म हो जाएगा, लेकिन लगता नहीं है। कुछ लोगों को यही राजनीति भा रही है। अगली खबर का रुख कर लेते हैं। अब सात अप्रैल को होगी जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में लगाए गए देश विरोधी नारों के मामले की सुनवाई। जी हाँ, आज 15 मार्च है। आपको मैंने पहले एक बार बताया था बुलेटिन में कि कोर्ट ने नोटिस जारी कर दिया। 15 मार्च को सबको हाजिर होने के लिए कहा, जिसमें से कन्हैया कुमार, उमर खालिद समेत कुल मिलाकर ये जो जितने भी तमाम आरोपी हैं उनको तो आज वो कोर्ट में हाजिर हुए। कन्हैया कुमार के वकील ने कहा, साहब हमें तो हाजिर ना होने की इजाज़त दे दी जाए। कोर्ट ने कहा नहीं, सबको हाजिर होना पड़ेगा और इस मामले में अगली तारीख सात अप्रैल मुकर्रर कर दी है। अब सात अप्रैल को इनको हाजिर होना पड़ेगा, यानी कि केस का ट्रायल जो है धीरे धीरे अब आगे बढ़ रहा है। साथ ही पटियाला हाउस कोर्ट ने कहा कि जितने भी आरोपी हैं उनको चार्जशीट की कॉपी दे दी जाए। ये होता ही है, जो भी आरोपी होते हैं हमेशा उनको उस केस की चार्जशीट की कॉपी दी जाती है, चाहे कैसा भी मुकदमा हो। तो आज फिलहाल इतना घटनाक्रम हुआ, आप देखेंगे सात अप्रैल को इसमें होगा क्या। ये वही मामला है जब नौ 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 फरवरी 2016 को आरोप लगाया गया कि जेएनयू के अंदर छात्रों ने देश विरोधी नारे लगाए हैं, जिसके बाद पूरे भोंपू मीडिया और दलाल चाटुकार दंगाई पत्रकार कन्हैया कुमार, उमर खालिद और तमाम लोगों को टुकड़े टुकड़े गैंग कहने लगे हैं। चलते हैं अगली खबर की तरफ। बटला हाउस एनकाउंटर पर आ गया है फैसला। बता दें आपको, अभी हाल ही में कई दिन पहले कोर्ट ने आरिज खान को दोषी ठहरा दिया था और 15 मार्च मुकर्रर की थी सज़ा सुनाने की तारीख। तो उसी सज़ा को आज जो है बटला हाउस एनकाउंटर वाले मामले पे कोर्ट ने अपना फैसला सुना दिया और आरिज खान को फांसी की सज़ा सुनाई है। इस केस को रेयर ऑफ रेस्ट माना है अदालत ने और कहा है कि ये एक बहुत ही खतरनाक केस था। बता दें 2008 का मामला है, बटला हाउस एनकाउंटर हुआ था, उसमें एक इंस्पेक्टर की मौके पर मौत हो गई थी और कई लोग मारे गए थे, दो लोग भाग गए थे, जिसमें से एक आरिज खान का भी नाम है। अब इन सबको दोषी ठहराया गया है। भोंपू मीडिया को मुद्दा मिल गया है, बंगाल चुनाव में इस मामले को कैश करा सकता है बीजेपी के लिए। अगली खबर का रुख कर लेते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण खबर है, सुप्रीम कोर्ट से आ रही है और जो बंदा लेके पहुंचा है भाई साहब वो तो कमाल का बंदा है, नाम है कपिल मिश्रा। वो इस पिटीशन को लेके पहुंचा है, बीजेपी का नेता कह सकते हैं, और बीजेपी के नेता प्लस एडवोकेट अश्विनी कुमार उपाध्याय की ओर से उसने पिटीशन दाखिल की है। तो दोनों बीजेपी के नेता, पिटिशनर भी बीजेपी वाला, वकील भी बीजेपी वाला, और अदालत में दाखिल कर दी गई पिटीशन। अब देखना दिलचस्प होगा जो है कोर्ट यानी कि सुप्रीम कोर्ट इस मामले में करता क्या, मामला क्या है वो देख लो जी, फिर कुछ सवाल भी उठाएंगे। बलात्कार के आरोप में 20 साल तक जेल में बंद रहने वाले विष्णु कुमार त्रिपाठी को इलाहाबाद हाई कोर्ट ने बाइज्जत बरी कर दिया। कहा कि उन पर लगाया गया ये आरोप झूठा था। इसके बाद से तरह तरह की चर्चाएं चल रही हैं कि जो लोग ऐसे फंसा देते हैं उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जानी चाहिए और जो लोग ऐसे मामलों में पीड़ित हो जाते हैं उनको मुआवजा दिया जाना चाहिए। तो दोनों मांग लेकर भाई जो गलत फंसाते हैं, झूठे मुकदमे लिखवाते हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए और जो पीड़ित है विष्णु कुमार त्रिपाठी उसको मुआवजा दिया जाए। ये मांग लेकर कपिल मिश्रा सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है। सुप्रीम कोर्ट में अर्जी दाखिल कर दी है। देखते हैं सुप्रीम कोर्ट क्या इस पर सुनवाई करेगा। लेकिन बड़ा ही अहम होता कि अगर कपिल मिश्रा अपनी इस पिटीशन में गुजरात के सूरत से 127 जो लोग बरी हुए हैं जिन पर सिमी के आतंकी होने का आरोप लगाया गया था उनको भी शामिल करता, उनकी भी ज़िंदगियां बर्बाद हुई हैं, 20-20 साल तक उनके परिवारों ने भी सफ़र किया है और पूरे मामले को उठा के लेके जाता तो ज़्यादा अच्छा लगता है। लेकिन आप ये कह सकते हैं उनको तमीज़ नहीं है, इनके पास तमीज़ भी है, संसाधन भी है, ये अपने एक ही केस को लेकर सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। वो एक हैं, और जबकि उसमें बताते हैं एक तो सीटिंग जज भी था। अब लड़ाई नहीं लड़ोगे, अब ये कह सकते हैं भाई बीस साल लड़ाई लड़ के वो थक गए होंगे, अब इनके बस की उतना भिड़ना है नहीं, तो इसलिए वो भिड़ना नहीं चाहते हैं, ये भिड़ सकते हैं। और वैसे भी बंदे का नाम विष्णु कुमार तिवारी है जिसको मुआवजा दिलवाना है, और यहाँ नाम कपिल मिश्रा है, एडवोकेट का नाम जो है वो अश्विनी कुमार उपाध्याय है। तो कुछ चीज़ें सिमिलर मिल भी रही हैं। अगली खबर का रुख कर लेते हैं। विवाह करने से पहले हिंदू नहीं बनी थी वो मुस्लिम महिला या मुस्लिम लड़की, इसलिए इस विवाह को वैध नहीं माना जा सकता है। बता दें आपको, एक शिव मंदिर में विवाह कर लिया गया, पच्चीस साल का हिंदू लड़का था, अठारह साल की मुस्लिम लड़की थी, विवाह वही हिंदू रीति रिवाज के मुताबिक किया गया। तो कोर्ट ने कहा भैया एक बात बताओ, जब ये लड़की हिंदू ही ना बनी शादी करने से पहले, तो हिंदू रीति रिवाज से जो शादी की गई है, जो विवाह किया गया है, उसे कैसे वैध मान लें? ये अलग बात है कि आप लोग जो हाईकोर्ट आए हो और आप चाहते हो कि आपको संरक्षण दिया जाए, वो आपको दे देंगे। बगैर शादी करे भी आप लोग साथ रह सकते हो। अट्ठारह साल की लड़की है, पच्चीस साल का लड़का है, दोनों बालिग अपना सहमति से साथ रह सकते हैं, संबंध भी सहमति से वो लोग अपने रख सकते हैं, ये हाई कोर्ट ने कहा है। चंडीगढ़ हाईकोर्ट में इसे कहता हूँ, वैसे आप लोग इसे हरियाणा और पंजाब हाईकोर्ट कह सकते हैं। यहाँ के जस्टिस अरुण कुमार त्यागी, उन्होंने ये एक अहम फैसला दिया है कि जब लड़की ने हिंदू धर्म ही नहीं अपनाया तो हिंदू रीति रिवाज से जो शादी हुई, विवाह हुआ, वो विवाह क्यों कर हो गया? वो तो विवाह हुआ ही ना, तो उसे तो हम वैध नहीं मानते, वो तो है अवैध। लेकिन फिर भी ये दोनों बालिग हैं, साथ रह सकें भाई, अब इनको सुरक्षा भी दिलवा देते हैं। कोर्ट की इस टिप्पणी के क्या मायने निकलेंगे आने वाले वक्त में देखा जाएगा। फिलहाल खबर थी तो खबर के तौर पे आपके सामने रखी। अब आखिरी खबर का रुख कर लेते हैं। रिया चक्रवर्ती को तो जानते होंगे जी, मिथुन चक्रवर्ती की बहन नहीं है, ऐसा मत सोचना, नाम है बस रिया चक्रवर्ती। तो रिया चक्रवर्ती की जमानत को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई। आपको पता है कई दिनों तक जेल में रहने के बाद बॉम्बे हाई कोर्ट ने रिया चक्रवर्ती को ड्रग्स वाले मामले में जमानत दे दी थी, उसके बाद वो रिहा चल रही हैं। अभी हाल फिलहाल में आपने खबर देखी होगी, नारकोटिक्स डिपार्टमेंट ने ड्रग्स मामले में चार्जशीट दाखिल कर दी है। अब खबर आ रही है एनडीटीवी की रिपोर्ट के मुताबिक नारकोटिक्स डिपार्टमेंट ने रिया चक्रवर्ती की जमानत को खारिज कराने के लिए, भाई साहब जेल में ही रखेंगे रिया चक्रवर्ती को, छोड़ने की ना कतई बाहर। आखिर जेल तो भेजना था सुशांत सिंह राजपूत के मर्डर के मामले में, आत्महत्या के लिए उकसाने के मामले में, लेकिन वो तो ना कर पाए, तो भैया चार पुड़िया लगा दी। या ये स्टाइल जानते हैं क्या? ये अंग्रेज़ों के ज़माने था। अंग्रेज़ों के ज़माने में क्या होता था कि किसी भी क्रांतिकारी को पकड़ा, उस पर दो पुड़िया लगा दी। क्या है जी, नशे की पुड़िया लेके घूम रहा था, जेल में डाल दो। इसके अलावा चाकू लगा दी, अवैध असलहा लेके घूम रहा था, अवैध चाकू, तमंचा रख दिया उसके पास, अरे अवैध हथियार लेके घूम। तो ये स्टाइल वहाँ पे होते थे, लेकिन वो कानून आज भी चल रहे हैं। कुछ नहीं मिला तो रिया चक्रवर्ती पे चार पुड़िया दिखाई कि इनके पास से चार पुड़िया बरामद हुई है, उनको जेल में डाल दिया। अब जमानत मिल गई तो भैया इस पूरे मामले में हाई कोर्ट की से मिली जमानत को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी जा रही है। आज तक आपने देखा कि अमित शाह के बरी हो जाने को हाई कोर्ट में चुनौती दी गई हो। आज तक आपने देखा कि बाबरी मस्जिद तोड़ने के मामले में लाल कृष्ण आडवाणी और तमाम लोग बरी हो चुके हैं, क्या उसको हाई कोर्ट में चुनौती दी गई? लेकिन भैया जो सरकार चाहे वही तो एजेंसी करेंगी, तनख्वाह तो वही दें, आप थोड़ी दो, आपका तो पैसा ही तो इकट्ठा हो वहाँ, देने थोड़ी जाओ आप। गुलामी तो आदमी उसी के करेगा ना जो उसका आका होगा।
बने रहेगा धाकड़ खबर के साथ। फिलहाल कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए या उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।